मेरे प्यारे मित्रों, हमने आप सभी को पहले वीडियो में मानव कंकाल के बारे में बताया था कि मानव कंकाल के किस भाग में कितनी हड्डियाँ होती हैं। आज हम आप सभी को मानव कंकाल के चेहरे के बारे में बताएंगे। मानव के चेहरे में कुल मिलाकर के चौदह हड्डियाँ होती हैं। कितनी हड्डियाँ होती हैं? चौदह हड्डियाँ होती हैं। इसे याद रखना बहुत आसान है। चा से चेहरा होता है और चा से चौदह होता है, यानी चेहरे में चौदह हड्डियाँ होती हैं। इसको ध्यान में रखना है। अब चलिए हम देखते हैं कि इन चौदह हड्डियों में कहाँ कहाँ पर कौन सी हड्डी है। तो सबसे पहले आइए देखते हैं, इस चेहरे को थोड़ा हम तिरछा कर लेते हैं। ये देखिए, यहाँ पर एक हड्डी पाई जाती है। इस हड्डी को हम कहते हैं जाइगोमैटिक हड्डी। इसे हम गाल की हड्डी भी कहते हैं, क्योंकि इसी के द्वारा हमारे गाल का आकार निर्धारित होता है। ये हड्डी बाएं तरफ होती है तथा एक हड्डी इसी प्रकार से दाहिने तरफ भी होता है। इस प्रकार जाइगोमैटिक हड्डी की संख्या कितनी हुई? दो। यानी चौदह हड्डियों में से दो हड्डी जाइगोमैटिक हड्डी होती है, यानी गाल की हड्डी दो होती है। चलिए अब हम आगे देखते हैं। देखिए, इस जाइगोमैटिक हड्डी के बगल में यहाँ पर देखिए, इसे हम कहते हैं मैक्सिला हड्डी। ये बाएं साइड में भी होता है और दाहिने साइड में भी ये हड्डी होता है, जिसे मैक्सिला हड्डी कहते हैं। इस प्रकार से मैक्सिला हड्डी भी कितनी हुई? दो। अब आइए हम आगे चलते हैं।
मैग्जिला हड्डी जो होती है ये एक हड्डी बाएं और एक दाएं, ये दोनों हड्डियां मिल करके ऊपरी जबड़े का निर्माण करती हैं। अब चलते हैं हम ऊपरी जबड़े के निचले भाग में। देखिए यहाँ पर ऊपरी जबड़े के नीचे जो हड्डी होती है इसको हम मैग मैंडिबल हड्डी कहते हैं। मैग्जिला हड्डी के नीचे मैंडिबल हड्डी, ये संख्या में एक ही होता है। इसे निचला जबड़ा भी कहते हैं। यह निचला जबड़ा चलनशील होता है, ऊपर नीचे गिरता है और उठता है, जिसके द्वारा हम भोजन करते हैं और बातचीत करते हैं। अब हम चेहरे की हड्डी को आइए और देखते हैं। इस कंकाल को थोड़ा बड़ा कर लेते हैं पहले। अब यहाँ पर देखिए एक हड्डी ये, इसको नेजल हड्डी कहते हैं, यानी नाक की हड्डी है ये। एक हड्डी बाएं तरफ होता है और एक हड्डी ये दाएं तरफ भी होता है, यानी दो नेजल हड्डी नाक की हड्डी होती है। इसके बाद इस कंकाल को हम थोड़ा और बड़ा करते हैं। देखिए नाक के बीच में अंदर में यहाँ पर एक हड्डी आपको दिख रही होगी, पतली सी, इसे हम कहते हैं बोमर हड्डी। ये संख्या में एक होती है। अब इस कंकाल को हमें पीछे घुमाना पड़ेगा तो हमें पीछे की तरफ हड्डी कुछ दिखाई देंगी। चलिए हम इसको घुमाते हैं। देखिए नाक के अंदर में एक ये हड्डी होती है, इस हड्डी को कोंचा हड्डी कहते हैं। ये नाक के अंदर में होती है। ये बाएं तरफ भी होता है और ये दाहिने तरफ भी होता है। मतलब कोंचा हड्डी संख्या में दो होती है।
अब देखिए, एक हड्डी और होती है एक प्रकार की, लेकिन ये आगे से दिखाई नहीं देगा तो इसको हम पीछे घुमाते हैं। देखिए, हमने पीछे घुमा दिया इसको। यहाँ पर देखिए एक ये हड्डी होती है, हरे रंग में जो रंगी हुई दिख रही है। इस हड्डी को हम पैलाटाइन हड्डी कहते हैं और ये हड्डी भी संख्या में दो होती है। एक देखिए इधर आपको दिख रहा है और एक दूसरी तरफ जो है इधर देखिए ये। तो पैलाटाइन हड्डी भी संख्या में कितनी होती है? दो होती है। तो इस प्रकार से हमने चेहरे के सभी हड्डियों के बारे में जानकारी प्राप्त कर लिया।